नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवरा सिंग देश में आजादी के 75 साल पूरे होने पर आजादी का अमरित महुसब मनाया जा रहा है इस महुसब से जुड़े एक पोश्टर पर विवाद खड़ा हो गया है दरसल भारतिय इत्यास अनुशंधान परिशद यानि आजादी के अमरित महुसब को लेकर जो पोश्टर जारी किया है उसमें देश के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवालाल नहरू की तस्वीर गायव है जिसके बाद विपक्ष ने सरकार को घेरना शुरू कर दिया है कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष और सांसर राहुल गांदी ने शनिवार को आई सी एचार की ओसे आजादी के अम्रिस्ट महुसब समारोज से जवालाल नहरू की तस्वीर हटाय जाने को लेकर कटाक्च किया उन्होंने पूछा कि देश के प्यारे पंडित नहरू को लोगों के दिल से कैसे निकाला जा सकेगा राहुल गांदी ने फेस्बुक पर पंडित जवाला नहरू की कई तस्वीरें साजा की हैं इसके साथ उन्होंने लिखा देश के प्यारे पंडित नहरू को लोगों के दिल से कैसे निकालो के कॉंग्रेस के कई नेताओं ने आईसी एचार की वैपसाइट पर आजादी के अमरत महुसब से जुड़ी कई तस्वीरें स्कीन सोट ट्विटर पर साजा किये हैं जिन में महादमा गांदी, सरदार बल्लबाई पटेल, नेताजी स्वास्चंद बोस, राजेंद प्रशाद, भगत सिंग, मदर मोहन मालवी और बीर सावरकर के चित्र हैं लेकिन नहरू की तस्वीर कायब है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता जैराम रमेश ने आईसी एचार के इस कदम को भद्धा करार दिया है कॉंग्रेस नेता गौरव गोगोई ने कहा कि कोई भी देश सुतंद्रता संगर्स का उलेक करने के वाली बैप्साइट से अपने पहले प्रधार मंती की तस्वीर नहीं अठाएगा लेकिन यहाँ पर किया गया जो बावती तुच्च और अन्याइपून है वहीं कॉंग्रेस नेता शिशी थरू ने कहा कि आईसी एचार ने पंडिर नहरू की तस्वीर रिकार्कत खुद को कलंकित किया है पार्टी प्रवक्ता पवन खेडा ने ट्वीट किया नहरू जी की फोटो असाने से क्या खुद का अतद बढ़ जाएगा बोना बोना ही रहेगा हलाक इस पूरे विबाद पर आईसी एमर की ओर से फिलाल कोई प्रतक्रिया नहीं आई है बता दें का आजादी का अमरत महुसब देश की आजादी के 75 साल पूरे होने के उप्लक्ष में मनाया जा रहा है जो पूरे 75 हक्ते चलेगा 75 साल पूरे होने के एक साल पहले से कारिकरम हो रहा है और 75 साल पूरे होने के एक साल बाद यानि 15 अगस्त 2023 तके महुसब मनाया जाएगा इस ख़बर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रहे है बन इंडिया हिंदी के साथ